हाव रफिक्स सैमसंग एस ड्योस कॉल डिस्प्ले नॉट शोविंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी काति किराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में किसे कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम क्या हो रहा है हमें जब इसकी कॉल आते हैं तो कॉल पर कॉल आने पर दोस्तों शो नहीं होते डिस्प्ले पर ठीक है इस तरह के का प्रॉब्लम यहाँ पर हो रहा है तो अगर दोस्तों आपको भी यह प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो को अंतक जरू देखेगा मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कैसे इस प्रॉब्लिम को फीक्स करना है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आई तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें सब्सक्राइब से पहले दोस्तों यहाँ पर आपको करना कि आए आप दोस्तों एक बार मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखें ठीक है अगर रिस्टार्ट से कम बन जाते ही तो ठीक है अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों प्रॉब्लिम सॉल्फ नहीं हो रहा ह तो जाएए दोस्तो अपने mobile के setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पर scroll down करना है apps पर जाना है और उसके बाद आपको scroll down करते हुए नीचे आ जाना है ठीक है यहाँ पर नीचे आपको आते जाना है और phone पर click कर देना है phone service या फिर phone उसके बाद जाना है आपको storage पर clear data पर click करते हुए ok कर देना है data clear करने के बाद दोस्तों आपको जाना है permissions पर और सारे permissions allow कर देना है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें और check करके देखे solve हो चुका होगा आपका problem ठीक है और Samsung की device में दोस्तों कुछ इस तरीके का interface का setting भी होते जो कि मैं आपको show करके अभी बताऊंगा ठीक है तो ठीजोस पर click करते हुए setting पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों call background पर जाके layout चेक करेंगे layout दोस्तों कुछ इस प्रकार से भी आप set कर सकते ठीक है layout दोस्तों आप अपने हिसाब से set कीजिए और यहाँ पर आप देखे call display while using apps तो इसको भी आप यहाँ पर set कीजिए full screen चाहिए call pop-up चाहिए या फिर mini pop-up चाहिए ठीक है तो इस तरीके से आप यहाँ पर set कर सकते हैं अगर आप यह सब setting set कर देते तो अच्छे से काम कर जाएगा problem solve हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते हैं तो आप जाए आपने mobile के setting पर setting पर जाके दोस्तों आपको scroll down करना है software update पर क्लिक करने और mobile software update कर देना है mobile software update करते हुए दोस्तों आपको problem solve हो जाएगा by any chance software update के बाद भी problem आ रहा है तो आप दोस्तों mobile पर default यहाँ पर कुछ application यूज़ करना होगा ठीक है जैसे की default डाइलर true color तो true color को ऐसे default डाइलर आप यूज़ कीजिए तो इससे काम बन जाएगा कुछ दिन के लिए ठीक है जब तक कि next software update नहीं आते तब तक आपको यूज़ करना है next software update में 100% solve हो जाएगा problem तो इस तरह के से call display not showing problem fix कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने आओगा thanks for watching